नमस्कार दोस्तों तो गर्मियाँ आ गई हैं तो अब मैं mango icecream बनाती हूँ। गर्मियों के लिए ठंडी ठंडी आइसक्रीम। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अब मैं एक बड़ा आम लूँगी और लेने के बाद में इस तरीके से छील कर आम का पल्प निकाल लेंगे और निकालने के बाद एक मिक्सर जार में डाल के अच्छे से पीस लेंगे। अब इधर एक भगोना लूँगी, उसमें ढाई सौ ग्राम दूध डालूँगी और तीन से चार चम्मच चीनी डाल करके इस तरीके से चलाते हुए पूरी चीनी अच्छे से पिघला लेना है। अब इधर मैं दो चम्मच दूध लूँगी एक कटोरी में और एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाल करके इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए अच्छी, खूब अच्छे से घोल लेंगे और घोलने के बाद में अब मैं उधर दूध मेरा उबल रहा है तो चलिए मैं अरे घर का बनाया हुआ फ्रेश क्रीम रखा है मैंने तो ये आधा कटोरी फ्रेश क्रीम डाल देंगे और डालने के बाद दूध को अच्छे से उबालेंगे। उबल जाने के बाद में अब मैं ये कस्टर्ड पाउडर डालूँगी और कस्टर्ड पाउडर डालिए तो तुरंत उसको अच्छे से चलाइए, नहीं तो गुठलियाँ पड़ने लगती हैं। तो इसलिए खूब अच्छे से चलाते हुए दूध को उबालना है। तो ये हमारा दूध उबल के रेडी हो गया है एकदम अच्छे से। अब मैं डालूँगी इसमें आम का पल्प जो मैंने पीस कर रखा है और डालने के बाद में अब मैं गैस को बंद कर दूँगी। तो इसके बाद में खूब अच्छे से फेंटते हुए इस तरीके से चलाना है और चलाते हुए बहुत ही अच्छा मिक्स करना है ताकि कोई भी गुठलियाँ ना रहे। अब मैं इसमें डालूँगी इलायची पाउडर। तो ये इलायची पाउडर डाल दिया है फ्लेवर के लिए। देखिए एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं एक आइसक्रीम स्टैंड ली हूँ तो उसमें डाल दूँगी इस तरीके से एक एक कलची करके देखिए डाल रही हूँ और ऐसे ही डालना है। ये बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होगा कि मार्केट का खाना भूल ही जाएँगे आप। एक बार ज़रूर बनाइए। उसके बाद में आप देखिए इस तरीके से सारे को अच्छे से डाल के भर भर के डालना है और डालने के बाद में अब ये हम डालेंगे इसमें आइसक्रीम स्टिक डालेंगे और इस तरीके से लगा के डीप फ्रिज में रख देंगे सात से आठ घंटे के लिए। अब ये देखिए हमारा आइसक्रीम बन के बहुत ही अच्छा रेडी हो गया है। इसी इसी तरीके से आपको भी बनाना है आइसक्रीम और बनाइए, खाइए और बहुत ही टेस्टी बना है। और चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपका इच्छा हो तो आप हरसी लगा के ऐसे भी खा सकते हैं। तो हमारा ये चैनल ये चैनल थाउजेंड सब्सक्राइब पूरा होने वाला है तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कीजिए।